तो कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूं कि आप सभी स्वस्थ और तंदुरुस्त होंगे। मैं सोनू पाल आप सभी का हमारे YouTube channel TARGET FIRST पर आप सभी का स्वागत और अभिनंदन करता हूं। दोस्तों, आज का जो वीडियो होने वाला है वो डॉक्यूमेंट्स के बारे में होने वाला है, जो कि आप लोग cast certificate के बारे में पूछ रहे थे। ओबीसी कहाँ से बनवाएँ, कैसे बनवाएँ, कैसे बनता है, कितना कॉस्ट पड़ता है, ये सारा कुछ आप लोगों को जाति के बारे में आप लोगों को हम सारा कुछ बताएंगे। तो उम्मीद करेंगे दोस्तों कि आप इस वीडियो को पूरा अंत तक बिना स्किप किए हुए देखेंगे, ताकि आपका भी अगर कोई डाउट है इससे रिलेटेड, जाति से रिलेटेड, तो वो आपका डाउट हो वो इस वीडियो में क्लियर हो सके। तो चलिए दोस्तों, हम स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे एक निवेदन जरूर से होगा कि नीचे डिस्क्रिप्शन में आप जाके चेक करेंगे तो वहाँ पे आपको टेलीग्राम ग्रुप का लिंक मिल जाएगा। टेलीग्राम ग्रुप को आप जरूर से जाके ज्वाइन कर लें, क्योंकि आपको अभी जो फॉर्मेट होगा वो सारा कुछ फॉर्मेट भी आपको वहीं पर मिलने वाला है। पीडीएफ जो भी होता है कुछ, वो सारा कुछ आप लोगों को उसी टेलीग्राम ग्रुप में मिलता है। अगर लिंक से अगर ज्वाइन नहीं हो पा रहे हैं तो आप टेलीग्राम पे जाके TARGET FIRST के नाम से सर्च कर लेंगे तो आपको ग्रुप मिल जाएगा, आप उसको ज़रूर से जाके ज्वाइन कर लीजिए। चलिए दोस्तों, हम स्टार्ट करते हैं वीडियो को। हम लोग आज तीन टॉपिक पे बात करेंगे। पहले कि क्या क्या डॉक्यूमेंट्स में लगता है, cast certificate जो सेंट्रल का होता है बनवाने के लिए हम लोग को क्या क्या लगता है, ठीक है, डॉक्यूमेंट्स क्या क्या लगता है, ठीक है, और कैसे बनवाते हैं इसको, कैसे बनवाया जा सकता है इसको, और कॉस्ट क्या आता है, ये हम लोग आज तीन टॉपिक पे हम लोग बात करेंगे। और चौथा टॉपिक होगा कि कितने दिन का समय भी लगता है। हम लोग आज चार टॉपिक पे हम लोग बात करने वाले हैं। एक एक करके हम लोग हम आपको डील करने का कोशिश करेंगे, समझाने का कोशिश करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहला आप लोगों का जो सवाल आता है, जो सबसे पहला टॉपिक है कि क्या क्या लगता है डॉक्यूमेंट्स बनवाने में हम लोग को cast certificate सेंट्रल का। देखिए, पहली बात आपको हम क्लियर कर दें कि जो सेंट्रल का cast certificate होता है और जो स्टेट का cast certificate होता है, ये दोनों अलग अलग होता है। स्टेट भर्ती में आप लोगों को स्टेट का cast certificate लगता है और सेंट्रल का भर्ती, जैसे कि SSC-GD का अभी आप लोग बनवाने जा रहे हैं तो ये सेंट्रल का भर्ती है, तो सेंट्रल के लिए आप लोगों को सेंट्रल का सर्टिफिकेट लगता है, cast certificate का, ठीक है। अब हम लोग जान लेते हैं कि इसमें क्या क्या आप लोगों को ज़रूरत होता है डॉक्यूमेंट्स में। तो देखिए, सबसे पहले आप लोग को एक आवेदन लिखना पड़ता है। तो आवेदन वो कहाँ लिखेंगे तो बता देते हैं आपको कि आवेदन आप डीएम के पास लिख सकते हैं, ठीक है, असिस्टेंट डीएम के पास लिख सकते हैं, कलेक्टर के पास लिख सकते हैं, मजिस्ट्रेट के पास लिख सकते हैं। आप कहीं पे भी इन, इन, इनके आप यहाँ पे आप लिख सकते हैं और इनका सिग्नेचर नीचे होना चाहिए, ठीक है। विषय में होगा आप लोगों की सेंट्रल का cast certificate बनाने हेतु, ठीक है। अगर आपको फॉर्मेट चाहिए होगा एप्लीकेशन का तो वो भी आप लोगों को टेलीग्राम ग्रुप में मिल जाएगा। आप नीचे कमेंट में आप अपना आ, कमेंट जरूर कर देंगे तो वहाँ पे हम आपको प्रोवाइड करवा देंगे, ठीक है। उसके बाद देखिए, आपको फॉर्मेट हो गया, आप एप्लीकेशन लिख दिए, आवेदन लिख दिए। उसके बाद आप लोगों को एक आधार कार्ड चाहिए होता है प्रॉपर, उसका जेरॉक्स कॉपी आपको साथ में लगा के देना होगा। उसके बाद आपका जो cast certificate है, सेंट्रल cast certificate है जो स्टेट्स का, तो वो आपको उसमें अटैच करना होगा, ठीक है। स्टेट करना, आपका जो स्टेट का होता है उस वो या तो पुराना हो या तो नया हो, कोई भी हो, आप उसको अटैच कर सकते हैं उसमें।
पहला एक आवेदन देना पड़ेगा आपको, जो बात बताएं डीएम मजिस्ट्रेट जिसके पास भी आपको आवेदन देना है वहाँ दे सक दे सकते हैं। उसके बाद आप लोगों को एक आधार कार्ड लगेगा, ठीक है। उसके बाद आप लोगों को cast certificate लगेगा जो कि आप स्टेट गवर्नमेंट से बनवाए हुए होंगे पहले, ठीक है। कोशिश कीजिएगा कि आ, जिसका भी इकतीस अगस्त 2021 से पहले का है cast certificate है उन लोगों के लिए काफ़ी अच्छा होता है। बाकी लेटेस्ट है तो उससे भी कोई दिक्कत खास नहीं होता है, ठीक है। आ, थोड़ा सा आ, जो ओबीसी है उनको नॉन क्रीमी लेयर बनवाना पड़ता है, ठीक है। तो उनको नॉन क्रीमी लेयर बनवाने के लिए उनको यहाँ का आवासीय प्रमाण पत्र देना होता है, स्थानीयता प्रमाण पत्र देना होता है। जहाँ जैसे कि आप जहाँ भी रहते हैं, आप बिहार में रहते हैं, झारखंड में रहते हैं, तो वहाँ का स्थानीयता आपको देना होता है कि आप यहाँ के अस्थायी निवासी हैं, तो वो भी आपको रेसिडेंशियल जिसको हम लोग बोलते हैं वो आप लोगों को एक पेपर और देना होता है, ठीक है। तो चार पांच पेपर जो आप लोगों को लगता है, जो हम अभी बताएं हैं, वो सारा कुछ आप लोगों को पेपर लगेगा cast certificate बनवाने के लिए सेंट्रल का, ठीक है। और साथ में कुछ फ़ोटो भी ले लेंगे आप, ज़रूरत पड़ेगा तो वहाँ पे आप दे सकते हैं, ठीक है। ये हो गया पहला आप लोगों का टॉपिक क्लियर हो गया कि क्या क्या लगता है, आप लोगों को बता दिए, ठीक है। पुराना हो cast certificate या नया हो कोई दिक्कत नहीं है, आप लेके जा सकते हैं, ठीक है। पुराना होगा इकतीस साल इकतीस अगस्त से पहले का होगा तो ज़्यादा अच्छा होता है, ठीक है। आप जैसे कि फॉर्म जब से निकला है उससे पहले अगर होता है तो ज़्यादा अच्छा होता है, ठीक है। अब हम लोग देख लेते हैं दूसरी टॉपिक पे हम लोग बात कर लेते हैं कि कैसे बनवाएं, कहाँ से बनवाएं इसको, ठीक है। तो देखिए कैसे बनवाएं, तो ये सब जो डॉक्यूमेंट्स आपके बारे आपको बताएं कि ये सब डॉक्यूमेंट्स को आपको इकट्ठा करना है आवेदन के साथ में। उसके बाद आप लोग को चला जा, चले जाना है ब्लॉक, वहाँ पे सीओ बैठते हैं, सीओ साहब बैठते हैं, वहाँ पे आपको जाके उनसे सिग्नेचर करवाना है, उनसे अप्रूवल लेना है, ठीक है। वो सिग्नेचर कर देंगे तो वहीं से आवेदन आप लोग का स्टार्ट हो जाएगा। अगर वो, या फिर दूसरा ऑप्शन होता है आप लोगों का एन जो अनुमंडल से बनता है एसडीओ के पास, एसडीओ के पास भी आप जाके apply कर सकते हैं, वहाँ से भी आप बनवा सकते हैं। और तीसरा ऑप्शन भी होता है आपके पास कि डीएम के पास आप जाके आ, ये आवेदन कर सकते हैं। देखिए लेकिन जो सबसे अच्छा होता है आप लोगों को सीओ, जो ब्लॉक में जो सीओ बैठते हैं उनसे आवेदन आप करते हैं तो ज़्यादा अच्छा रहता है। और अनुमंडल से भी जो बनता है एसडीओ, ये भी आप वहाँ से भी करेंगे तो आपको ज़्यादा अच्छा रहता है और जल्दी बन जाता है थोड़ा सा, ठीक है। बाकी जो डीएम है ये थोड़ा सा जाँच पड़ताल ज़्यादा करते हैं और इनमें समय भी थोड़ा सा ज़्यादा लगता है। देखिए अभी हम जो आप लोगों को प्रोसेस बता रहे हैं ये आप लोगों को बेसिकली हम बतवा बता रहे हैं कि आ, ये जो ऑफलाइन तरीका, ठीक है। cast certificate जो है कि दो तरीके से आप लोगों को बनता है। cast certificate दो तरीके से बनता है, एक डिजिटली बनता है जो कि ऑनलाइन आप लोग apply करते हैं, और एक जो ऑफलाइन जो कि अभी हम जिसका हम प्रोसेस आप लोगों को बता रहे हैं, ठीक है। देखिए दोस्तों एक चीज़ आप लोगों को छूट गया बताने के लिए कि जो डॉक्यूमेंट्स में आप लोगों को एक जो फॉर्मेट होता है वो फॉर्मेट भी आप लोगों को लेके जाना होता है। जैसे कि आप SSC-GD का भी जीडी के लिए अपना cast certificate बनवाएंगे तो SSC-GD का जो भी आप ऑफिशियल साइट पे आप जाके नोटिफिकेशन डाउनलोड कीजिएगा, उसमें आप लोगों को देखिएगा कि फॉर्मेट दिया हुआ है, चाहे जिस कैटेगरी से भी हों आप, एससी से हों, एसटी से हों, ओबीसी से हों, ईडब्ल्यूएस से हों, जिस कैटेगरी से भी हों आप, तो उसके लिए एक फॉर्मेट दिया हुआ है। फॉर्मेट अगर आपको चाहिए तो आप फिर से बोलेंगे आपको कि ग्रुप में ज्वाइन हो जाइए आप, या फिर नीचे कमेंट कीजिए, हम आपको ज़रूर से प्रोवाइड कर देंगे फॉर्मेट के साथ एप्लीकेशन, जो कुछ भी आपको ज़रूरत होगा, चाहे वो एप्लीकेशन होगा, आवेदन आपको देना होगा, चाहे वो फॉर्मेट होगा, चाहे वो जो भी कुछ होगा आप लोगों को पेपर, वो आपको telegram group में मिल जाएगा। इसलिए फिर से कहेंगे आप लोगों से कि आप telegram group को ज़रूर से ज्वाइन कर लीजिए। फॉर्मेट ये एक, एक पेपर छूट गया था, फॉर्मेट भी आपको लेकर जाना होता है, ठीक है। उसके बाद आप कहीं से भी बनवा सकते हैं, एसडीओ से बनवाइए, सीओ से बनवाइए, डीएम से बनवाइए, ठीक है। आपको हम बता दिए बेनिफिट्स क्या क्या है एसडीओ से बनवाने का और डीएम से बनवाने का। देखिए अब जो है कि टाइम पीरियड के बारे में बता देते हैं कि टाइम पीरियड क्या क्या लगता है। तो देखिए ये आपके नसीब पे होता है, ठीक है, हालांकि ये तो नहीं कहना चाहिए, लेकिन ये आपके नसीब पे होता है। आप अगर जाते हैं ब्लॉक जाते हैं, सीओ साहब मिल गए आपको, तो एक से दो दिन में आप लोगों का है जो वो बन के रेडी हो जाता है आप लोगों का cast certificate, स्टेट जो सेंट्रल गवर्नमेंट का, ठीक है। उसी तरह अनुमंडल में जाएंगे, एसडीओ साहब मिल जाएंगे और मिल गए आपको टाइम पे, तो आप उस, उस दिन भी बन जाता, उस भी एक दो, एक दो दिन में बन जाता आप लोगों का। लेकिन अगर आप डीएम के पास आते हैं तो डीएम जो है कि थोड़ा सा समय लेता है, आपको एक हफ्ते दस दिन से भी ज़्यादा का समय लग सकता है डीएम के पास अगर आप अप्लाई करते हैं तो, ठीक है। लेकिन तीनों तरह से आप लोग बना सकते हैं और तीनों तरह का वैलिडी, वैलिड होगा आप लोगों को जो कि आप बनवाएंगे cast certificate, ठीक है। फॉर्मेट जैसा रहेगा उस फॉर्मेट बन, बनवा लेंगे, ठीक है। अगर डिजिटली बनवा रहे हैं तो डिजिटली में कोई फॉर्मेट की ज़रूरत नहीं होता, वो खुद से बनवा के आता है, एक ही फॉर्मेट में बनता है डिजिटली। डिजिटल बनवाने के लिए आप साइबर कैफ़े जाएंगे, वहाँ पे जो भी डॉक्यूमेंट्स मांगा जाएगा आप उसको लेकर जाएंगे, अप्लाई वहाँ से कर देंगे अच्छे से। लेकिन देखिएगा कि नाम वाम सब अच्छे से आप लोग सब फिल फुलफिल हो, ठीक है। देखिए अगर आप लोग एक और सवाल हम जानते हैं कि आप लोग पूछिएगा कि अगर मेरा जाति जो हम स्टेट गवर्नमेंट का बनवाए हैं उसमें अगर कोई दिक्कत है, मान लीजिए कि कोई प्रॉब्लम है नाम में या फिर किसी भी चीज़ में कोई दिक्कत है, तो पहले आप उसको सुधरवा लीजिए, ठीक है। क्योंकि उसी के आधार पे आप लोग का जो स्टेट गवर्नमेंट का जो आप लोग का जो आ, ये होता है जाति होता है, उसी के आधार पे आप लोगों का सेंट्रल गवर्नमेंट का बनता है। अगर उसमें अगर गड़बड़ी होगा स्टेट वाले में तो आपको सेंट्रल वाले में भी गड़बड़ी देखने को मिल जाएगा। तो इसलिए उसमें कोई गड़बड़ी है तो पहले उसको सुधार लें, उसके बाद आप आ, सेंट्रल के लिए आप अप्लाई करेंगे, ठीक है। अब देखिए इसमें आप बता देते कि आ, कि और कितना कॉस्टिंग पड़ता है आप लोगों को बनाने में। तो देखिए चाहे आप ऑनलाइन अप्लाई कर रहे हो चाहे ऑफलाइन अप्लाई कर रहे हो, उसमें आप लोगों को दो सौ से ढाई सौ के रुपये, दो सौ से ढाई सौ के बीच में आप लोगों का है कि जो वो cast certificate सेंट्रल लेवल का वो बन जाता है। और हर स्टेट का जो है कि इसका कास्ट का वैलिडिटी होता है तीन साल का झारखंड में वैलिडिटी होता है और सेंट्रल वालों का भी शायद तीन से सा, तीन साल होता है। इसके बारे में थोड़ा सा कंफर्मेशन नहीं है मेरे पास, तीन साल या पाँच साल होता है। अगर आप लोगों को पता है तो नीचे कमेंट बॉक्स में आप जरूर कमेंट कर दीजिएगा इसके बारे में, ठीक है। थोड़ा सा कन्फ्यूजन है, लेकिन जो स्टेट गवर्नमेंट्स का होता है वो उसका वैलिडिटी अलग-अलग स्टेट का अलग-अलग होता है। जैसे कि झारखंड में तीन साल का होता है या एक साल का होता है वैलिडिटी जाति का, और जो रेसिडेंशियल होता है उसका तीन साल का होता है, ठीक है। लेकिन आप ये थोड़ा सा ये हम अभी हमको याद नहीं आ रहा है कि सेंट्रल का कितने दिन का वैलिडिटी होता है, शायद से एक साल का होता है। आप एक बार चेक कर लीजिएगा, हमको एक बार हमको बता दीजिएगा, ठीक है। नीचे डिस्क्रिप्शन, नीचे आप लोग कमेंट बॉक्स खुला हो वहाँ पे आप कमेंट कर सकते हैं। शायद से एक साल का cast certificate का वैलिडिटी होता है, उसके बाद से आपको रिन्यूअल करना होता है, ठीक है। और जो cast certificate आपके बारे में बताएँ, जो कि आपको स्टेट वाला लेके जाना है, वो पुराना या नया दोनों आप लेके जा सकते हैं। थोड़ा सा ओबीसी वालों को दिक्कत होता है जो कि बनवाते हैं, उनको इकतीस आठ से पहले हो ओबीसी वालों का तो ज़्यादा अच्छा रहता है। बाकी एसटी एससी वालों का अपडेटेड हो नया हो उससे कोई मतलब नहीं है, उससे भी आप लोगों का बन जाता है। उम्मीद करेंगे दोस्तों कि ये जो हम बताएँ अभी cast certificate के बारे में, आ, वो आपको अच्छा लगा होगा और समझ में आया होगा। और उम्मीद करेंगे कि आप इसी प्रोसेस से आप अपना बनवाएंगे तो आपको आगे भी इससे बेनिफिट मिलेगा और अच्छे से आप लोगों का बन भी जाएगा cast certificate. उम्मीद करेंगे दोस्तों कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा है। वीडियो अच्छा लगा है तो कम से कम उन वीडियो, ये वीडियो को उन छात्रों तक जरूर पहुंचा, पहुंचाएं जो कि SSC-GD का फिजिकल क्लियर कर चुके हैं और अभी कुछ दिनों में मेडिकल जाने वाले हैं। देखिए ये वीडियो इसलिए भी ज़रूरी है उन, उन सभी के लिए, आप सभी के लिए जो फिजिकल निकाल चुके हैं, क्योंकि अभी आपके पास समय है, दो महीने का समय है। किसी भी चीज़ का कोई गड़बड़ी होता है, ठीक है, अगर पेपर बन, बन के आने के बाद भी उसमें कोई चीज़ का गड़बड़ी होता है तो आपके पास रिकवरी के लिए समय रहेगा, तो आप उसको फिर से आप उसको बनवा सकेंगे, ठीक है। लेकिन अगर आप लास्ट टाइम में अगर फिर से अप्लाई करेंगे, अगर उस समय कुछ गड़बड़ी हो गया तो आपके पास कोई समय नहीं रहता है। और आप देखे होंगे इससे पहले वाले भर्ती में भी देखे होंगे कि जो डॉक्यूमेंटेशन में जो छँटते हैं उनको बहुत ज़्यादा दुख होता है, और जो डॉक्यूमेंट्स में छँटते भी हैं उनको टाइम भी दिया जाता है तो ज़्यादा टाइम नहीं दिया जाता है, चार से पाँच दिन का समय दिया जाता है। तो चार से पाँच दिन में cast certificate बनाना थोड़ा मुश्किल हो जाता है दोस्तों। इसलिए आपसे अभी से कहेंगे आप थोड़ा सा सतर्क रहें, फिजिकल निकाल लिए हैं तो मेडिकल के बारे में प्रिपरेशन करें, और ये जो डॉक्यूमेंटेशन के डॉक्यूमेंट है आपका सारा कुछ उसको प्रिपेयर करके आप पहले से ही रख लें, अपने फाइल एक फाइल बना लें SSC-GD के नाम से, उसमें सारा कुछ डॉक्यूमेंट्स अपना प्रिपेयर करके रख लें। और आने वाले समय में दोस्तों आपको इसी चैनल पे आपको मेडिकल के बारे में और कट ऑफ के बारे में भी बिल्कुल सटीक जानकारी, कट ऑफ के बारे में हम देखिए बिल्कुल सटीक जानकारी आपको देंगे। अभी हम अपना पुराना वीडियो भी देख रहे हैं और आप लोगों के लिए भी पोल में पोल लगाए हैं, आप उसमें पोल में भी पार्टिसिपेट आप कीजिए, जो भी आपका राय है आप वहाँ पे दीजिए, ठीक है। कट ऑफ के बारे में बिल्कुल सटीक जानकारी आपको मिलेगा कि मेडिकल में क्या लिस्ट जाएगा और final, final list, final list, merit list कब तक आएगा और कितना उसका नंबर इंक्रीज हो सकता है।
तो ये सब बात को थोड़ा ध्यान में रखिएगा। चैनल पर नया है तो आपको ज़रूर से दोस्तों आप चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि ऐसे 90 परसेंट ऐसे व्यूवर्स हैं जो कि वीडियो को देखते हैं, वीडियो को पसंद भी करते हैं, लेकिन चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते हैं। क्या दिक्कत है पता नहीं है, लेकिन आपसे हाथ जोड़ के आपसे निवेदन होगा कि आप चैनल को ज़रूर से जाके सब्सक्राइब कर लें, ठीक है। क्योंकि कभी-कभी होता है क्या कि यूट्यूब भी नोटिफिकेशन को सेंड नहीं करता है, तो इसलिए चैनल सब्सक्राइब रहेगा तो आप जो है कि नोटिफिकेशन वो आपके होम स्क्रीन पे वो आ जाता है, तो आप वीडियो देख पाएंगे। वीडियो आपको ज़रूर हेल्पफुल लगेगा, हेल्पफुल लगे तो अपने दोस्तों को ज़रूर से शेयर कर दीजिएगा। आ, मिलते हैं अब हम लोग अगले इन्फॉर्मेटिव वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।